Hello everyone, welcome to my channel Aapka Rasoi Ghar. और आज हम बनाने जा रहे हैं आलू की सरसों वाली सब्जी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक चम्मच सरसों पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गोल मिर्च पाउडर लिया है। साथ ही स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। एक चम्मच हम इसमें लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाल करके इसे हम मिक्स करके रख देंगे। इससे मसाले अच्छे से मतलब पानी में सोख हो जाते हैं ना, तो टेस्ट अच्छा आता है। कढ़ाई ले लेंगे, उसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल और तेल हल्का गर्म रहेगा तो उसमें थोड़ा सा हींग और आधा चम्मच मेथी दाना डाल देंगे। हल्का गर्म पे मेथी दाना और हींग हमने इसलिए डाला है कि वो जले नहीं तो सब्जी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। थोड़ी देर के बाद हम इसमें डाल देंगे जो हमने मसालों को सोख करके रखा था उसे, और एक दो बार इसे मिक्स करेंगे और ढक करके हम मीडियम फ्लेम पे इसे 10 मिनट तक पका लेंगे। 10 मिनट के बाद मसालों से देखिए ऑयल रिलीज होने लगा है, क्योंकि ये सरसों वाला मसाला है तो सरसों खुद भी ऑयल छोड़ता है, लेकिन मसाला अभी पका नहीं है। तो इसमें हम डाल देंगे एक बड़े साइज के टमाटर जिसे स्लाइसेस में कट करके रखा था, और मीडियम फ्लेम पे फिर से हम इसे ढककर 20 मिनट तक पकाएंगे। तो ये देखिए 20 मिनट तक हमने मसालों को अच्छे से पकाया है, बीच-बीच में चलाते हुए। मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं, इनसे ऑयल भी रिलीज हो गया है। तो एक दो बार अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे और उसके बाद यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज के आलू को बिल्कुल बारीक मतलब तोड़ लिया है, उसे हम इसमें डाल देंगे और मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। इससे ग्रेवी में थोड़ी सी थिकनेस आ जाती है और सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। और यहाँ पे मैंने छः सात मीडियम साइज़ के आलू को भी टुकड़ों में काट लिया है, थोड़े बड़े-बड़े साइज़ के ही टुकड़े रखे हैं। उसे अब हम इसमें डाल देंगे और इसे पाँच मिनट तक मसालों के साथ भून लेंगे। और पाँच मिनट के बाद हम इसमें एक ग्लास पानी डाल देंगे। और इसकी जो ग्रेवी है ना वो बिल्कुल पतली बनती है और ये चावल के साथ स्पेशली बहुत टेस्टी लगता है। तो देखिए पतली ग्रेवी वाली ही सब्जी बनेगी। अब ढक करके हम सब्जी में एक उबाल आ जाने देते हैं। और सब्जी में यहाँ एक उबाल आ चुका है और बहुत ही टेस्टी आलू की सरसों के मसाले वाली सब्जी बनकर के रेडी है। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब।